असलाम वालेकुम क्लास थर्ड आप सभी बच्चे अपनी अपनी उर्दू किताब शाने उर्दू निकालने और सभी बच्चे अपनी उर्दी किताबे खोलने सबक नंबर दो अपने रफ से दूआ पेज नंबर साथ इस सबक को हमने पिछले वीडियो में पढ़ लिया था इसके बारे में भी हमने आप लोगों को बता दिया था ये सबक जो है तो वो पूरा हो चुका था आज हम इस वीडियो में क्या करेंगे एक्सरसाइस करेंगे इस सबक की एक्सरसाइस बाकी थी तो आज हम इस वीडियो में से कंप्रीट करेंगे तो आप सभी बच्चों किताबें खुल गई हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम एक्सरसाइज करना नमबर एक सही जवाब पर सही का निशान लगाई है अले फकीर के पास थे गदा बंदर बक्रा कि इनमें से सबी थे जबकि फकीर के पास तो यही तिन जानुवर थी न तो इसलिए हम सभी पर टिक करेंगे गदे ने क्या बनने की दुआ माँगी फकीर, काजी बाश्चा या फिर सिपासालाद गदे ने जो खुदा से दुआ की थी यह बाश्चा बनने के लिए की थी तो हम इस पर टिक लगाएंगे जी बंदर ने क्या बनने की दुआ माँगी सिपासालाद बाश्चा काजी या फिर फकीर, क्या दुआ की थी उसने, बंदर ने यह दुआ की थी कि अल्ला उससे काजी बना दे तो हम इसलिए इस पर टिक करेंगे नमबर दो दरजजेल सवालात के जवाब लिखिए ये जो सवालों की जवाब है मुलब जवाबाद जो होंगे तो वो आपको पीडियाप जाएगा ये अलफाद माने और दूसरा सवाल जवाब जो है ये दो चीजे जो होंगी तो आपको पीडियाप जाएगी और उसे आप अच्छे से देखकर अपनी कॉपी में उन्दू की इसे लिख लीजएगा कॉपी में से कही वर्फ होगा आपका अलफाज माने और सवाल जवाब जो वर्फ आपका पीडियाप के जरीए जाएगा वो आप कॉपी में करेंगे बागी की एक्सरसाइज होए तो बुक में करेंगे तो इसलिए सवाल जवाब आपका कॉपी में होगा नमबर तीन दर्जजे जुम्लों को मुकमल कीजे अलिफ फकीर हर वक्त डैश की इबादत करता था किसकी इबादत करता था वो? खुदा की बे फकीर चटाई पिछा कर डैश से दुआ मागने लगा किससे दुआ मागने लगा? खुदा से दुआ मागने लगा जीम शायद हमारी दुआ भी डैश हो जाए क्या हो जाए गुबूर हो जाए चे फकीर इन जानवारों की डैश समझता था फकीर क्या समझता था प्रजानवारों की बोली को समझता था नमबर तीन यह नमबर तीन नहीं रहेगा यह आपका नमबर चार रहेगा नमबर चार किसने कहा यानि कि यह कुछ जुम्ले हैं जिने किसने कहा किसने बोला यह आपने सबक में पढ़ा है तो हमें बस वही रिखना है कि यह वर्ड किसने बोला था अलिफ मुझे इस मुल्ग का बाश्या बना दे ये किस ने कहा था इस बात को गदे ने कहा था तो हम इसलिए यहाँ पे गदे ने कहा था ये लिखेंगे बे मैं फोश का सिपासालार बन जाओं ये बात किस ने कही थी ये बात बक्रे ने कही थी जी मैं तो इस मुल्क का पार्दी बन जाओं ये बात किसने कही थी ये बात बंदर ने कही थी चे मुझे तो अंधा कर देना ताकि मैं ऐसे सरकार ना देखू ये बात किसने कही थी ये बात फकीर ने कही थी अपने तीनो जानवरों की बातों को सुनकर फकीर ने अल्ला से कहा कि तु मुझे अंधा कर देना ताकि मैं ऐसी सरकार ना देख सकूँ नमबर पांच दरजजेल हुरुफों को मिला कर लफ्स बनाई है यानि कि ये एक-एक हरफ जो है तो वो अलग करकर के लिखे हुए है इन्हें जोड़कर आपको एक अलफास त्यार करना है और उस अलफास को यहां पे लिखना है तो चलिए करते हैं हम फे प्लस काफ प्लस ये प्लस रे मिलाकर क्या होगा फकीर बे प्लस काफ प्लस रे प्लस अले मिलाने से होगा बक्रा गाफ प्लस दाल प्लस हे प्लस अले मिलाने से जो वर्ड बनेगा वो है गधा जीम प्लस अलिफ प्लस नूँ प्लस वाव प्लस रे मिलाने से क्या होगा जानवर नमबर छे दर्जजेल अलफास के मुतरादिप अलफास लिखिए यानि कि एक वर्ड जो है मतलब जैसे कि ये रात है तो हमें वही लिखना है कि इससे मिलता जुलता है जो वर्ड होगा जो अलफास होगा वो लिखना है अलफास बहले ही अलग हो जाए लेकिन जो माईने होगा तो माईने एक होने चाहिए अलफास चाहे जितने भी आप बोल दें लेकिन सब अलफासों के माईने एक ही होंगे उन्हें हम मुत्रादे पलपास कहती है तो इसे हम करते हैं रात को हम और क्या क्या बोलती है शब रात को हम शब भी कहती है अंधेरा भी कहती है और तारीकी भी कहती है खुदा खुदा को हम और क्या क्या कहती है अल्ला ताला माली और आखा दिन दिन को हम और क्या क्या कह बोलती है रोज यॉम और उजाला ये सारी एक्सरसाइज़स आपकी कम्टीट हो गई है तो आप सभी बच्चे इन एक्सरसाइज़स को अपनी अपनी बुक में कम्टीट कर लिजेगा और जैसे कि हमने बताया है कि आपको अलपास माने और सवाल जवाब के पीडियम जाएंगे तो उन्हें आप अपनी उर्दु की कॉपी में कर लिजेगा बहुत ही कैरफुलि आप लिखियेगा और गलती कोशिच कीज़ेगा कि गलती कम से कम हो वैसे भी आप लोग क्लास थर्ड की हैं तो आप लोगे का लेवल जो है तो ऐसा नहीं है कि आप लोग गलती आप करें ठीक है तो चलिए आज के लिए अब इतना अपनों काफी है यह चैप्टर भी अपनों कम्प्रीट हो गया बागी के जो आगे के लिए चैप्टर है वो हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे आज के लिए इतना ही चलिए असलाम वालेकुम